बच्चो आज हम जो है हिंदी के अंदर हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे हिंदी व्याकरण की बच्चो आपकी बुख है दीप जोती इसका आज हम जो है पार्ट ग्यारा पढ़ेंगे बच्चो आपका पार्ट ग्यारा है समान अर्थ वाले शब पार्ट का नाम क्या है पार्ट का नाम क्या है आपका समान अर्थ वाले शब इसका इंगलिश में क्या कहते है स्नोनियम्स क्या कहते है स्नोनियम्स इसका क्या होता है जैसे आपको कोई भी एक चीज है उसके कितने नाम है, दो नाम है, लेकिन वो चीज क्या है, एक ही है, वस्तु क्या है आपकी, एक ही है, लेकिन उसके कितने हैं, उसके दो नाम है, अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे, जो शब्द एक सा अर्थ बताते हैं, उन्हें समान अर्थ वाले शब्द कहते हैं, उन्हें हम क्य चित्र दे रखा है इस चित्र का नाम क्या है सूरज इसको हम चांद भी कहते हैं और क्या कहते हैं चंद्रमा चांद भी कहते हैं और चंद्रमा भी कहते हैं नेस्ट आपका यह चित्र है इसको हम क्या कहते हैं अकाश इसको हम अकाश भी कहते हैं और क्या कहते हैं आसमान और क्या कहते हैं आसमान ऐसे ही आपका है इसको हम क्या कहते हैं परवत और इसको हम क्या कहते हैं पहाड भी कहते हैं, इसको हम परवत भी कहते हैं, और क्या कहते हैं, पहाड भी कहते हैं, ऐसे ही नेक्स्ट है, खग, इसको हम खग भी कहते हैं, और इसको हम पक्षी भी कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, खग और पक्षी, ऐसे ही किसका है, पेड, इसको हम पेड भी कहते हैं, और क्या कहते हैं फ्रिक्स पेड फ्रिक्स ऐसे ही पानी जल इसको हम पानी भी कहते हैं और क्या कहते हैं जल इस चित्र को हम क्या कहते हैं स्त्री और नारी इसको हम स्त्री भी कहते हैं और नारी भी कहते हैं ऐसी आपका है इसको क्या कहते हैं पुत्र बेटा पुत्र बेटा य ब्रिक हीरन ये बच्चु क्या है इने भी याद करो इने भी याद करो ये आपका है पत्र चिठी घर ग्रहें किताब पुझतर प्रकाश रोशनी साल वर्ष जंडा ध्वज वर्षा बारिश शेर सिहन साब सर सागर समुंद्र आकाश नब भगवान इश्वर एक बार हम इसे फिर से पढ़ेंगे पत्र चिठी घर ग्रहें किताब पुझतर प्रकाश रोशनी साल वर्ष जंडा ध्वज वर्षा पारिश शेर सिहन साब सर सागर समुंद्र आकाश नब भगवान इश्वर ये बच्चों आपके जो आपके 12 शब्द हैं पत्र से लेके भगवान तक ये आपको क्या करने हैं सभी बच्चों को अपनी हिंदी की कौपी के अंदर लिखने हैं सबसे पहले सभी बच्चे क्या डालेंगे पार्ट का नाम डालेंगे समान अर्थ वाले शब्द फिर यहां से पत्र चिट्टी घर ग्रह ये सारी जो हैं आप लिखने स्टार्ट करेंगे और कहां तक कदम करना है भगवान ईश्वर ये आपके बच्चों बारा हैं ये सभी बच्चों को अपनी हिंदी की कौपी के अंदर नीट एंड क्लीन हैं डाइटिंग में लिखने हैं और ये आपका होमवक है और सबको इसको याद भी करना है थैंक्यू